नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं Indian terrace gardeningart. ये मेरा वो खूबसूरत कोना जो मैंने अभी कल परसों झाड़ पहुंचकर फिर से तैयार किया था। तब एक कमेंट आया था कि आप पौधों के नाम भी बता देते तो बहुत अच्छा होता। कुछ लोग बिगिनर होते हैं जिन्हें नाम नहीं मालूम होते। तो चलिए इस कोने में मैंने कौन-कौन से मेरे शेड लविंग प्लांट रखे हैं वो मैं उनके नाम बताती हूँ। और ये कोना ऐसा है जहाँ शेड रहती है, धूप नहीं आती, तो आप कौन-कौन से पौधे रख सकते हैं मैं बताती हूँ। ये जो सामने पौधा दिख रहा है ये सेंसिवेरिया है, स्नेक प्लांट भी बोलते हैं, और ये सेंसिवेरिया की ड्वार्फ वैरायटी है। मेरे पास बहुत सारे पौधे हैं। इसको सैंडी सॉइल चाहिए होती है, बिल्कुल छांव में अच्छे से रह जाता है, घर के अंदर भी बहुत अच्छे से रहता है, ऑक्सीजन क्रिएट करता है और घर सजाने के लिए बहुत अच्छा पौधा है। तो आप ये आराम से लगा सकते हैं। कुछ लंबे पत्तों वाले भी आते हैं। ये मेरा वेरीगेटेड है और ये ग्रीन, ग्रीन है, ये बहुत कॉमन है, सब जगह मिलता है। और हाँ, मैं इन्हें पत्तों से प्रोपोगेट करती हूँ, तो प्रोपोगेट करते समय एक अपने आप चेंज हो गया और ये डार्क ग्रीन है, इसमें कोई वेरिएशन नहीं है। तो ये अच्छा लगता है मुझे, बिल्कुल अलग शेड बन गया पत्तियों से। और हाँ, ऐसे देखो धूप में अगर रख देते हैं तो इसके सारे रंग चले जाते हैं और रौनक ख़त्म हो जाती है। ये मैंने सर्दियों में रखा था। ये गमला बहुत वज़नदार है तो मुझे उठाना है, और जैसे ही मुझे सुविधा मिलती है मैं इसे उठा के अलग करूँगी और मैं प्रोपगेट भी अलग-अलग करूँगी, अलग-अलग पॉट दूँगी। और आप इसे भूल कर भी धूप में नहीं रखें, इसकी टिप बर्न हो जाती है। ये इंडोर प्लांट है, शेड लविंग प्लांट है, शेड में बहुत खूबसूरत रहता है। और ये बड़े-बड़े पत्तों वाला है एंथोरियम, इसको बिल्कुल छाया चाहिए। कुछ दिन पहले मैंने धूप में रख दिया था, मतलब ऐसी जगह रखा था जहाँ धूप आती थी, तो ये खुश नहीं था। और ये बेल आप देख रहे हैं इंग्लिश आईवी, और नीचे ये गमले में सेकुलेंट प्लांट लगे हैं। ये तीन पौधे हैं, इनका नाम है हावरथिया। और सेकुलेंट मेरे पास बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये थोड़े से हैं और कई साल से चल रहे हैं। और ये एक इसमें देखिए लक्ष्मी कमल भी मुझे कहीं से मिल गया था। और इसकी मिट्टी बिल्कुल सैंडी सॉइल चाहिए, और अब गर्मियों में इसे बिल्कुल ऐसी जगह रखें जहाँ शीतलता रहे। इंग्लिश आईवी के बारे में बात करूं तो इसको वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए, और ये क्रीपर भी है एक्चुअली, और ये हैंगिंग बास्केट में भी बहुत अच्छे से चलती है।
और रंग तो इसके बहुत अच्छे लगते हैं, शेड में ही अच्छी चलती है, ठंडी ठंडी जगह में बहुत खुशी खुशी रहती है और गर्मी में मार्च में देखते हैं इसका क्या हाल होता है। ये हावर्थिया में से देखिए एक डंडी निकली और फूल है। बीज बनते तो मैंने कभी नहीं देखा, पर मुझे अच्छे अच्छे लगती है ये डंडी निकलना, सो मैं निकलने देती हूँ और ये पौधा मेच्योर होने पर ही निकलती है। और ये ग्रीन लंबे पत्तों वाला जो ये ये तो इंग्लिश आईवी है, इसके बगल में जो ये ग्रीन प्लेन पत्ते वाला रखा है, शायद ये सॉन्ग ऑफ इंडिया है। इसकी एक वैरायटी और आती है जो वेरीगेटेड होती है। ये घर के अंदर बहुत अच्छे से चल जाता है, कोई भी विशेष केयर नहीं चाहिए। सिंगोनियम तो आप जानते ही होंगे, इसे कहीं काट के भी फेंक देंगे तो मॉइस्चर मिलेगा और लग जाएगा। मॉइस्चर इन लोगों को, इन जो shade loving plants को मॉइस्चर बहुत पसंद है। कुछ एक नई मनी प्लांट्स ऐड की हैं, ये गोल्डन पोथोज, और ये दूसरी एक और है जिसमें पत्ती में वेरीगेशन है, बस मुझे अच्छी लगी और मैं ये मेरे इस साल ऐड हुई है, तो साल भर के बाद मेरा जो अनुभव होगा मैं आपसे शेयर करूँगी। अभी तो बस ये अच्छी चल रही हैं और गर्मी में क्या होता है, कैसी कैसी रहती हैं वो मैं देखती हूँ। शेड में मैंने रखा है, मिट्टी अच्छी मॉइस्ट खाद वाली बनाई है और ये सिंगोनियम का एक कलर है। सिंगोनियम की एक ड्वार्फ वैरायटी भी आती है, वो भी बहुत अच्छी लगती है। ये है फर्न, बोस्टन फर्न, और फर्न को भी बिल्कुल ठंडक चाहिए तो मैंने कुछ पौधे पीछे की तरफ रखे हैं। और ये है ब्रह्म कमल। ब्रह्म कमल भी पहाड़ों का पौधा है, ठंडी जगह का है। तो कोशिश की है कि बहुत सारे पौधे इकट्ठे रख के इनका आपसी ह्यूमिडिटी क्रिएट की जाए। ये फॉक्स टेल फर्न है, ये फिर सिंगोनियम है और ये वही सॉन्ग ऑफ इंडिया है या डांस ऑफ इंडिया, ऐसा ही कुछ नाम है। तो एक वेरीगेटेड है, एक प्लेन है, घर के अंदर अच्छे से चलने वाले पौधे हैं। और ये देखिए जी जी प्लांट, ये मैंने कटिंग से और कुछ पत्तियां लगाकर प्रोपोगेट किए थे। साल भर के पौधे हो गए, पैकेट में थे अभी तक, अब मैंने उतार दिए। इनके मदर प्लांट दिखा देती हूँ आपको। ये मेरे सेकंड फ्लोर की बालकनी में रखे हैं। इनमें से ही मैंने कुछ डंडियाँ, कुछ पत्ते लेकर प्रोपोगेट किया था। वो प्रोपोगेशन प्रोपोगेशन के समय की क्लिप नहीं है मेरे पास, पर बहुत आसानी से हो जाते हैं। और ये सीज़न है, अगर आप अभी करना चाहते हैं तो अभी इसकी कटिंग लगा सकते हैं या एक पत्ती भी लगा सकते हैं। कभी इसकी लीफ का मैं वीडियो बनाऊंगी, पर असल में क्या होता है, बड़े ही स्लो ग्रोथ होती है, बहुत धीरे बढ़ते हैं, सो समय <laughs> लगता है। अगर आपको जल्दबाजी है तो तैयार पौधा ख़रीदिए और आप इंतज़ार कर सकते हैं। तो पत्ते से प्रोपोगेट कर लीजिए। ये इस फ्लोर पे भी जितने ये पौधे रखे हैं ना, वो सब इंडोर ही हैं। तो ZZ plant घर के अंदर बहुत लंबे समय तक रह जाता है। ज़्यादा दिन अगर आप रखेंगे तो इनकी डालियाँ लगी हो जाएंगी। ये एक बोनसाई है तैयार, ये इतना खूबसूरत है, ये रॉक पर बनाया है मैंने। अगर आप चाहेंगे कि मैंने इसे कैसे बनाया और एक वीडियो मैं सिर्फ इसी पर ही बनाऊं तो मैं ज़रूर बना दूंगी। अक्सर ये पौधों के बीच छिपा रखा रहता है और मैं ज़्यादातर वीडियो सब्जियों के बनाती हूँ तो ये कभी दिखा ही नहीं पाती। तो ठीक है, अभी एक जेड है, ये भी एक, इसका गमला बहुत खूबसूरत है। ये एक पत्थर का टुकड़ा है जो मैं पचमढ़ी गई थी और मैं धूपगढ़ से ख़रीद के लाई थी। तो अब अच्छा अच्छा हो रहा है, इसमें बहुत दो तीन साल से लगा है। तो जो मेरा बोनसाई बना है वो है फाइकस पांडा प्रजाति का, उसके दो पौधे और बन रहे हैं और कुछ कोलियस ऐड किए हैं। तो सिंगोनियम है, कोलियस है, एग्लोनिमा की ये कुछ वैरायटी है और क्रोटॉन्स हैं। और ये भी पत्ते से ही डेवलप किए हैं मैंने। पत्ते के टुकड़े टुकड़े, लंबा वाला था उसके टुकड़े टुकड़े करके गड़ा दिए थे, बहुत सारे हो गए। और आप भी इसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं बहुत आसानी से। और एक पाम भी है और ये बहुत पतली वा, पत्ती वाला क्रोटन है। क्रोटन को बहुत ज़्यादा दिन अंदर नहीं रख सकते, कीड़े लग जाते हैं फिर इसमें। और ये अरेलिया, अरेलिया की दो वैरायटी है मेरे पास। अरेलिया में बहुत सुंदर आते हैं, एक ड्वार्फ वैरायटी का अरेलिया भी आता है जो पहले था मेरे पास, अभी मर गया, ख़त्म हो गया। छत भर गई है पौधों से, <laughs> फिर भी मुझे लगता है कि कम है। ये वो रबर प्लांट है जिस पर पूरा एक वीडियो बनाया था और इसका अपडेट देख लीजिए। धीरे धीरे ये पौधा बहुत बुशी हो जाने वाला है, इसीलिए कटिंग भी की थी। और जितने इस बालकनी में पौधे रखे हैं ना, वो सब सब इंडोर ही हैं। ये मनी प्लांट्स हैं कुछ। ये है पीस लिली, ये मनी प्लांट और ये पीस लिली है। इसमें तो फ्लावर भी निकलने लगा। और इसको बहुत मॉइस्चर पसंद है और ये ठंडे प्रदेश का ही पौधा है। ये भी पीस लिली के तीन गमले हैं मेरे पास जो मैंने एक में से ही प्रोपोगेट करके बनाए हैं। और तीन जीजी के हैं और बाकी सिंगोनियम है, अलग अलग वैरायटी का। तो एक टिप और देती हूँ कि अगर indoor plant हैं या shade loving plants हैं, गर्मियों में इन्हें एक जगह झुंड बना के रख देंगे छत के ऐसे कोने में जहाँ धूप कम आती है, तो ये बहुत आसानी से चलेंगे।
इनके आसपास एक वाटर बॉडी भी रख देंगे, जैसे किसी बर्तन में पानी भर के, अगर मिट्टी का बर्तन तब तो बहुत अच्छा, तो पानी एवोपरेट होगा और एक, एक ह्यूमिडिटी क्रिएट होगी। गर्मियों में बचाना मुश्किल हो जाता है, तो ये आपको करना ही पड़ेगा। तो मेरे तो आम के पेड़ हैं और बेल पत्र का पेड़ है। अगर आपके बगीचा है ज़मीन में और खूब बड़ा कोई वृक्ष है तो उसके नीचे साफ करके आप सारे शेड लविंग प्लांट रख देंगे, वो इतने हेल्दी रहेंगे कि बस पूछिए मत। ये एक पीस ले ली मैंने, कमरे में अंदर रखा है। यदि आप चाहते हैं कि मैं पौधों से अपना घर कैसे सजाती हूँ ये देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बता दीजिए, मैं एक बार सारे इंडोर प्लांट भी डेकोरेट करके दिखा दूँगी आपको। तो कैसा लगा आज का ये मेरा शेड लविंग प्लांट का कलेक्शन, मेरा ये सजा हुआ कोना और गणेश जी। अगर ज़रा भी अच्छा लगा हो तो फिर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।